सर मैं तो मांग करूँगी कि इस बजट का नाम बदलना चाहिए क्योंकि ये देश का बजट नहीं ये सरकार बचाओ बजट है जे देश का बजट होता तो फिर देश में 28 राज्य हैं कितनी सारी union territories हैं सब मिला के तो ये तो 37 के करीब है लेकिन पूरे बजट में केवल 9 राज्यों को मिला जिसकी लाठी के जिसके कंधे के सहारे में ये सरकार चर रही है तो ये देश का बजट नहीं सर ये सरकार बजट था और सबसे बड़ी दुख की बात तो ये है कि बजट में natural calamities और धर्म के नाम पे भी पाखपात किया गया है ये तो मैं पहली बार ही दे सरसा पे रोज दो लाख लोग नकमस्तक होते हैं उनको मुफ्त खाना मिलता है सबसे बड़ा दुनिया भर देश भर के लोग वहाँ पे जाते हैं और जहां पे सारा दिन सरबत के भले की अर्दास होती है उसका तो आपने नाम तक नहीं लिया और फिर मैं natural communities की बात करूं त ऐसे मेरे सयोगी ने मेरे से पहले बोला कि यह जो पानी आता है हिमाचल को आपने दिया पैके तो हिमाचल का पानी पंजाब में आकर पंजाब को जब दोगो देता है और तबाही मचाता है तो पंजाब को आप क्यों भूल जाते हैं जब पानी डैम में भर जाता है तो पैकेज में उसका आपको अभार प्रकट करती हो लेकिन हमारे राज्य के साथ क्या दुश्मनी है क्या पंजाब के जंता पंजाब के लोग पंजाब के किसान पंजाब का पंजाब का पानी दूसरे राज्य को जाइए तो जब पानी कम होता है तब तो हमारा पानी चुराना चाहते हैं जब पानी उनमें ज्यादा हो जाता है तो पंजाब को फ्लड कर देते हैं और सर आपको मैं यह भी बताना चाहती हूं तकरीबन सतर साल पहले इस सरकार ने कॉं सतर साल से आज सक डिसिशन नहीं हुए, तो जो पानी हमारा दूसरे राज्य को रिपरियन प्रिंसिपल के अगेंस चारा है, या उसको बंद किया जाए, या हमें उसका पैसा दिया जाए, ये मैं आप आपसे आज मांग करती हूँ. सर दूसरा मैं ये भी आप से मांग करती हूँ कि सेंट्रल ग्राउंड वोटर जो कह रहा है कि पंजाब के सारे ब्लॉक्स क्रिटिकल हो गए है हमारे क्यूब में हमारे वेल्स में पानी नीचे जा रहा है आज की रिपोर्ट तो ये भी है कि टॉक्सिसिटी इतनी हाई है कि पीने लाइक नहीं है तो ये सर हम लोग को तो मदद करनी चाहिए और इस पूरे बजट में मदद की बात दूर हमारा नाम तक नहीं लिए गया हमें डिमांड करती हूँ कि पंजाब को भी दिया जाए हकी सरकार होती जो कहती थी दो हजार बाइस तक हम किसान की आए दुगनी कर देंगे तो मुझे इतना ही समझा दे कि दो हजार बाइस ते इसमें तो एग्रिकल्चरल ग्रोथ 4.7 थी तो फिर पिछले सार 1.4 क्यों रहेगी जेनकी पॉलिसी इतनी अच्छी है हकीकत यह कि किसानों के ये दुश्मन हैं किसानों के हमेती नहीं हैं आज हरे एक तरह से महिंग्याई की मार देखिए आज जो 6 साल 8 साथ पहले 40 किलो का बीज का एक बैग होता था वो 800 से 1200 होता था 2000 हो गया डी एपी तीन गुना बढ़ गई कीमत पुटैश 900 से 1700 जो लेबर का कोस्ट होता था वो भी तीन गुना हो गया जो हर्वेस्टिंग के लिए होता था वो भी तीन गुना हो गया जो मशीनिली की रेंटल होती थी डीजल आपने 47 से 90 कर दिया तो वो आप सोच ले कहां तक सो जहां किसान को रिलीफ देनी थी उसमें रिलीफ किया दी मनरेगा में 0 इंक्रीज लोग सोचते थी आप बढ़ाएंगे अमाउंट बढ़ाएंगे दिन बढ़ाएंगे 0 क्रॉप इंशॉरंस क्रीप को माइनस 2.6 बसेंट उसके अमाउंट में कटोती करी यूरियाप सबसडी में माइनस 7.4 की कटोती न्यूट्रियन बेस सबसडी में माइनस 25 परसेंट कटोती गरीब कलियान योजना का बजेट 3.3 परसेंट घटा दिया किसान समार निदी का 10 परसेंट घटा दिया 18 से 22 तक जितने फार्मर्स कवर अंडर पिये फसल भीमा योजना या सब का 8-9 परसेंट उनका कट गया और पंजाब की जो मैं बात करूँ तब पंजाब की बेनफिशरी जो पी-म किसान निदी में थे और आवास योजना 2018 से घटते ही जा रहे हैं सर तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो किसान देश का पेक भरता है किसान सबसे ज़्यादा जो योगदान पाता है ये 80 करोड रोगों को जिनको आप फ्री राशन देते हैं उस किसान के साब आप दुश्मनी क्यों देखा रहे हैं मैं रिप्पील करती हूँ सरकार को कि जो MSP Legal Guarantee स्वामी नाथन कमिशन की रेकमेंच C2 प्लस 50% उसको लागू करे मैं ये भी बेंती करती हूँ सब 2-4 सजेशन देती हूँ कि जब तक आप नहीं करते कम से कम भावंतर स्क्रीम लाई है जिसकी MSP पर नहीं बिकरे हूँ मिडल जो बीच का रह जाता है वो दे एक फार्मर फ्रेंडली क्रॉप इंशॉरंस कोई स्कीम आप लेकि आए जिससे किसानों का फैदा हो इंशॉरंस कंपनी का नहीं और जो किसान के जो इंप्लेमेंट्स हैं इन पे आप GST को खतम करिये ताकि किसानों का कुछ फैदा हो उनकी फल सब्जियां बचे जिससे किसान की महंगया मौनसून आ रहा है टमाटर के रेट कहां जले जाएंगा जिया आप इंप्लेमेंट्स में जीरो करें तो बहुत कुछ फैदा हो जाएगा साखीर में पंजाब की इंडस्ट्री साथ की स्टेटों को टैक्स इंसेंटर्स देके पबाह कर दिया हमारी इंडस्ट्री भाग गई है मैं सिरफ इतनी पेंटी करती हूँ कि एसेंस आप लुध्याने गए थे वो मंत्री बनी बैठे हैं आप वहाँ पे लुध्याने गए है थे जहां पे उन्होंने मैं सेमी इंडस्ट्री को बोला था कि जो अमेंडमन्ट 43 भी जिसमें मेंडेट किता जाता है कि 44 डेज में आप पेमन्ट करिये नहीं तो आपके जो टैक्स इंसेंटिव फो फीट हो जाते हैं वो इस बजट में उन्हों नहीं किया वो बहुत देख रही थी कि इंडस्टी करें सब दो मिन्नेट जो हमारी साइकल इंडस्ट्री है जो हमारी स्पacı selटन कर दीए इंसेंटिव इंटरनाशनल बॉर्डर पाकिस्तान के साथ 2009 से हमारा वागाबॉटर बंद कर दिया बहुत तो मैं सिलब आपको यही कहना चाहूंगी यह कॉंग्रस पार्टी और आम आदमी पार्टी ने पस्ति दस सालों में पंजाब के खजाने को लूट के तबा कर दिया है हमारा यहाँ पे इतना ज्यादा हमारा इतना ज्यादा करोड थ्री पॉइंट फोर लाग करोर का करजा है से राजय पे चड़ गया जी एस्टी पी रेशों 49 पर सेंट हो गया है तो सो आप इनको सजा देने के लिए आप आर्डी एफ रोक देते हैं हेल्थ मिशन का रोक देते हैं पर पंजाब के लोगों का क्या कसूर है मैं आपको बेंती करते हूं जो हमारा पैसा है वह पैसा आ है और पंजाब में औरतों का तो यह हाले की कपोशन वह भी पढ़ गया है अनीमा भी बढ़ गया है और आंगनवाडी के जो राशन मिलता है गरीब बच्चियों के लिए लैक्टेटिंग मदर्स प्रेगनन्ट मदर्स और बच्चों के लिए वह इनकी सरकार ने आम आदमी करिए ताकि लोगों को उतना हक मिले और सखीर में मैं यहीं करूंगे कि सबसे हाइस पॉपिलेशन 32% ऐसी पॉपिलेशन पंजाब में है सबसे बड़ा ग्रैनरी को योगदान पंजाब देता है फ्रीडम स्रगल में सबसे बड़ा योगदान हमने दिया इस राजे के मांग करतियों शुक्रिया